नमस्कार, मैं ऋतिक रोशन स्वागत करता हूं आप सबका अपने चैनल PRAGYATIMES में। और आज मैं EVM के मुद्दे पे बात करना चाहता हूं। EVM का मुद्दा इस देश में काफ़ी जोर शोर से उठाया जा रहा है और विपक्ष तो इस पे काफ़ी जो है कि प्रहार करता हुआ नजर आ रहा है। विपक्ष साफ तौर पे यह कह रहा है कि EVM, EVM में कहीं ना कहीं गड़बड़ी है और EVM जो है कि बंद होना चाहिए, भारत में भी बैन होना चाहिए। इस तरह का विपक्ष के द्वारा मांग किया जा रहा है। तमाम कई सारे जगहों पे यह देखने को मिल रहा है कि EVM के खिलाफ में काफ़ी सारा प्रदर्शन किया जा रहा है। कई सारे पार्टी जैसे कि बहुजन समाज पार्टी, सपा तथा तमाम कांग्रेस जैसी पार्टियों के द्वारा भी EVM बैन करने की मांग की गई। इसके साथ में हम EVM पे चर्चा करते हुए सबसे पहले हम यह जानेंगे कि पूरे विश्व में EVM कहाँ बैन है और कहाँ बैन नहीं है, कहाँ इस्तेमाल किया गया, कहाँ इस्तेमाल नहीं किया गया। सबसे पहले हम यह चर्चा करने से पहले बताना चाहेंगे कि आपको EVM की पूरी जानकारी वैश्विक स्तर पर होनी चाहिए और वैश्विक स्तर की जानकारी हम दे रहे हैं। इंग्लैंड में जो है कि अभी तक EVM जो है कि इस्तेमाल नहीं किया गया और आज भी इंग्लैंड में बैलेट पेपर से ही चुनाव कराया जाता है। इंग्लैंड एक काफ़ी विकासशील देश है, वहाँ भी EVM से चुनाव हो सकते हैं, लेकिन ऐसा दावा किया जा सकता है कि EVM मशीन को हैक भी किया जा सकता है, जिसके वजह से इंग्लैंड ने मना कर दिया EVM मशीन को इस्तेमाल करने से। सेम मामला फ्रांस में भी हुआ। फ्रांस में भी आज तक जो है कि EVM इस्तेमाल नहीं लाया गया। वहीं जर्मनी का भी मामला बिल्कुल साफ है, जर्मनी में भी आज तक जो है कि EVM इस्तेमाल नहीं किया गया। जर्मनी में आज भी बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाता है। वहीं नीदरलैंड की बात करें तो नीदरलैंड में बैलेट पेपर के बाद EVM इस्तेमाल किया गया और EVM इस्तेमाल करने के बाद EVM में काफ़ी शक होने लगा वहाँ के नेताओं वगैरह को, तो नेताओं ने इसका विरोध करना शुरू किया और नतीजतन वर्ष 2006 में EVM को बैन कर दिया गया। अब वहाँ भी नीदरलैंड में भी अब बैलेट पेपर से ही चुनाव कराया जाता है। वहीं विश्व का सबसे विकसित कंट्री अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में भी EVM बैन है। वहीं इटली की बात करें तो इटली में भी EVM बैन है। अब बात करते हैं कहाँ EVM रोक लगाया गया और कहाँ EVM अवैध करार दे दिया गया। सबसे पहले बात करते हैं वर्ष 2009 में रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड ने EVM पर रोक लगा दिया, यह कहते हुए कि इससे पारदर्शी तरीके से चुनाव नहीं हो पाता है। वहीं हम तीसरी पॉइंट की बात करें तो वर्ष 2009 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ जर्मनी ने EVM से वोटिंग को अवैध करार दे दिया और वह साफ तौर पे यह कहा कि EVM से जो है कि चुनाव पारदर्शी तरीके से नहीं हो पाता है, जिसके वजह से हम इसे अवैध करार देते हैं। इसके बाद एक एस्टिमेट के बारे में हम बात करते हैं, एक ऐसा रिसर्च जिसको जान करके आपको काफ़ी जानकारी प्राप्त हो सकती है। हम बात करते हैं 31 देशों में इस्तेमाल हो रहे EVM पर स्टडी के बारे में। 31 देशों में इस्तेमाल हो रहे EVM पर रिसर्च किया गया, उस पर स्टडी किया गया, तो यह पता चला कि 31 देशों में से मात्र चार देशों में ही पूरी तरह से EVM इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि मात्र चार देशों में ही पूरी तरह से EVM से चुनाव कराया जाता है। इसके बाद आपको बताते चलें कि 11 देशों में हमें यह मालूम पड़ा कि कुछ हिस्सों में ही EVM इस्तेमाल किया जाता है और वहाँ पर तमाम वोट जो हैं वो बैलेट पेपर के थ्रू कराए जाते हैं। मात्र कुछ हिस्सों में, कुछ जगहों पे ही EVM से चुनाव कराया जाता है। इसके बाद पाँच देशों की बात करें तो पाँच देशों में EVM इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन पायलट बेसिस पे कराया, वहाँ पे EVM इस्तेमाल किया जाता है। वहीं और जो है कि ग्यारह देश पे ही हम चर्चा करना चाहेंगे। इकतीस में से ग्यारह देश ऐसे मिले जहाँ EVM इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन वहाँ भी पायलट बेसिस पे ही इस्तेमाल हो रहा है और उन ग्यारह कंट्रीज में अब यह विचार किया जा रहा है कि EVM को बंद कर दिया जाए, क्योंकि EVM से पारदर्शी तरीके से चुनाव नहीं हो पाता है। तो ये तमाम जानकारियाँ जो आपको बेसिक लेवल पे हमने दिया, ये हमें रिसर्च में मालूम चला और इन तमाम देशों में EVM इसीलिए बंद कर दिया गया क्योंकि इन लोगों का मानना है कि EVM से पारदर्शी तरीके से चुनाव नहीं हो सकता है और कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जिसमें सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है उसे हैक करना आसान है। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए इन देशों ने EVM के इस्तेमाल पर रोक लगा दी, यानी कि EVM को बैन कर दिया। अब बात करते हैं EVM के बारे में भारत की। EVM को लेकर के भारत की क्या सोच रही है, अब हम इस पे थोड़ा सा चर्चा करना चाहेंगे। अभी वर्तमान समय की बात करें तो वर्तमान समय में EVM को लेकर के काफ़ी बवाल मचा हुआ है और EVM का जो सत्ता के विपक्ष पार्टियाँ हैं वो सत्ता पक्ष को यह कहते हुए नकार रही हैं कि सत्ता पक्ष पार्टी EVM में गड़बड़ी करके चुनाव जीत रहा है। लेकिन वहीं विपक्ष की बात करें तो विपक्ष साफ तौर पे यह कह रहा है कि EVM से चुनाव हो रहा है तभी सामने वाली पार्टी विजय हासिल कर रही है। यानी कि साफ तौर पे इशारा करें तो भारतीय जनता पार्टी को EVM से जीतने की शंका बताई जा रही है विपक्ष पार्टियों के द्वारा।
वहीं चुनाव आयोग की बात करें तो जब ऐसी मामला सामने आती है देश में, तमाम विपक्ष की पार्टियाँ यह कह कर के बात को ख़त्म करती हैं कि EVM में गड़बड़ी करके जो है कि बीजेपी चुनाव जीत रही है, तो इस पे साफ तौर पे चुनाव आयोग को एक्शन लेना चाहिए, लेकिन चुनाव आयोग इन चीज़ों पे एक्शन नहीं लेता है। चुनाव आयोग तो यह मानने को तैयार ही नहीं है भारत का कि EVM में गड़बड़ी हो सकती है। साफ तौर पे आपको कहें तो वर्तमान का चुनाव आयोग जो भारत का है, यह मानने को तैयार ही नहीं है कि EVM में भी गड़बड़ी किया जा सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं थोड़ा सा भारतीय संविधान की, तो भारतीय संविधान में साफ लिखा है कि चुनाव फ्री, फेयर और ट्रांसफरेंस होना चाहिए, अर्थात चुनाव बिल्कुल निष्पक्ष, पारदर्शी और भयमुक्त होना चाहिए। चुनाव में कभी कहीं किसी प्रकार का कोई दिक्कत वाली चीज़ें नहीं सामने आनी चाहिए। लोगों को ऐसा न लगे कि मैं अपना वोट दे रहा हूं और मेरा वोट मेरे मर्जी के अनुसार किसी दूसरे लोगों को जा रहा है। इस तरह की चीज़ें अगर सामने आती हैं तो यह कानूनन अपराध है और चुनाव आयोग को इस पर तुरंत सख्ती से कार्रवाई करते हुए उनके इस समस्या का समाधान देना चाहिए। लेकिन यहाँ तो कुछ और ही होता है। यदि जनता को चुनाव का तरीका मंजूर ना हो तो चुनाव आयोग की जिम्मेदारी है कि चुनाव प्रक्रिया को पारदर्शी बनाए। लेकिन भारत की जनता ही विपक्ष पार्टियां जो चाह रही हैं वो भी भारत की कुछ जनता भी चाह रही है। इस पर चुनाव आयोग को चाहिए कि हम थोड़ा सा सख्त हों और विपक्ष पार्टियों के साथ साथ जो जनता कह रही है उस पर थोड़ा सा ध्यान दें और चुनाव कराने के तरीके को पारदर्शी बनाने में अहम भूमिका निभाए। लेकिन चुनाव आयोग इस पर सुनने को राजी नहीं है, तो कहीं ना कहीं चुनाव आयोग पर भी शक का दायरा बन रहा है। वहीं बात करते हैं भारतीय संविधान की, तो भारतीय संविधान साफ तौर पे कहता है कि चुनाव आयोग इस चीज़ को निर्णय लेने वाला कोई नहीं है कि चुनाव कैसे होगा। सबसे बड़ा बात, भारतीय संविधान सुप्रीम कोर्ट को भी सर्वोपरि नहीं मानता है, जैसे कि चुनाव आयोग को भारतीय संविधान सर्वोपरि नहीं मानता है, ठीक उसी प्रकार से सुप्रीम कोर्ट को भी भारतीय संविधान सर्वोपरि नहीं मानता है। भारतीय संविधान यदि आप पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि भारतीय संविधान सबसे ज़्यादा सर्वोपरि भारत के जनता को मानता है और जनता जिस प्रकार से फैसला चाहती है उस प्रकार से फैसला होना चाहिए। लेकिन यह देखना होगा कि भविष्य में ऐसा क्या हो पाता है।
वहीं भारतीय जनता का जो है कि मत, जो वोट का अधिकार है, वो मात्र मत नहीं है, वह भारतीय जनता का भूत, भविष्य और वर्तमान तीनों है। भारतीय जनता जहां वोट करेगी उसी से उसका बीता हुआ कल, आने वाला कल और चलने वाला कल तीनों निर्धारित होता है। लेकिन क्या भारतीय जनता अपने वोट का सही इस्तेमाल कर पाती है या उनके साथ कहीं कोई धोखाधड़ी होता है, यह तो बिल्कुल जांच का मामला है। जांच करने पर ही यह बातें सामने आ पाएगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
नमस्कार, मैं PRAGYATIMES चैनल से ऋतिक रोशन आप सभी से निवेदन करना चाहता हूं कि यदि आप बहुजन पत्रकारिता में PRAGYATIMES चैनल को मदद करना चाहते हैं तो आप हमें मदद कर सकते हैं। हमारा फ़ोन पे गूगल पे नंबर है nine nine three four two four zero three zero three. इस पे आप पेटीएम भी कर सकते हैं। आपका एक एक पैसा बहुजन मिशन के काम आएगा, बहुजन पत्रकारिता के काम आएगा। देश भर में जहां भी बहुजनों के ऊपर अत्याचार होता है वहां हम जाएंगे और उनकी आवाज़ को उठाने का काम करेंगे। तो आप बहुजन पत्रकारिता को आगे बढ़ाने में हमारी मदद करें, हमें आर्थिक सहायता करें। धन्यवाद।